भारत मता की इनकलाब वंदे वंदे आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया इतनी तप्ती धूप के अंदर इतनी देर से इतनी बड़ी संख्या में आप लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं मैं आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ जितने लोग इस वक्त टीवी में देख रहे हैं उन सब दर्शिकों का काभी में तहे दिल से शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ सबको मेरा नमशकार सबको मेरा प्रणाम दोस्तों सीधा जेल से मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ आपके बीच में आके बहुत अच्छा लग रहा है पचास दिन के बाद अभी अभी मैं मेरी पत्नी भगवन्तमान साहब हम लोग कनौट प्लेस में हनुमान मंदिर में गए थे हनुमान जी का आशिरवाद लिया उनके दर्शन किये फिर शिवजी के मंदिर गए शनी जी महराज के पास गए उनका सबका आशिरवाद लिया बजरंग बली की खूब कृपा है हमारे उपर हमारी पार्टी के उपर देशवासियों के उपर उनी की कृपा से आज अचानक मैं आप लोगों के बीच में होने तो किसी को उमीद नहीं थी कि चुनाव के बीच में मैं जेल से बहार आ जाऊंगा लेकिन उपर बजरंग बली की गृपा है नुवान जी की गृपा है हम लोगों के उपर और चमतकार हुआ और आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ दोस्तो हमारी आम आदमी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खतम करने में प्रधानमंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिये एक साथ अर्विन केजरीवाल मनी सिसोधिया संजे सिंग सतिंदर जैन बड़ी बड़ी पार्टीयों के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं पार्टी खतम हो जाती है आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिये उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते हैं उतना ये बढ़ती जाती है उतना ये बढ़ती जाती है ये क्रश करना चाते हैं प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोधी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोधी जी से जो भी मिलने जाता है सबसे पहले वो केजरीवाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिनिट बात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मानते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए इनको कुछल दिया जाए यह ताना शाहिए अगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो आप देश को भविश्य दो आज आपकी सरकार है के अंदर के अंदर आप देश के लिए काम करोगे आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आम आदमी पार्टी को कुचल दो ये जनतंत्र नहीं है ये इस देश की जनता पसंद नहीं करती है इन्होंने आम आदमी पार्टी को कुचलने में कोई कसर नहीं छोड़ी छोटे से लोग हैं हम लोग छोटी सी पार्टी है 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रताडित नहीं किया गया जिस तरह से प्रधान मंत्री मोधी जी ने आम आदमी पार्टी को प्रताडित करने की कोशिश किया मेरे को इन्होंने जेल भेज दिया प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ देश के सबसे बड़े चोर उचक्के और ड़क्यातों को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे सुत्तर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को दिफ्ती सीम बना देते हैं किसी को मंत्री बना देते हैं और उनके सारे E.D. और C.B.I. के मामले खतम कर देते हैं और कहते हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोदी जी को कहना चाता हूँ भरष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी भरष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक ओडियो मेरे पास किसी ने वाट्सअप कर दिया उस आडियो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था आप लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंतड़ी को सी बि आई के हवाले कर दिया जेल भेजदिया था अपने मंतरी को यह होती है भरष्टाचार के खिलाफ लड़ाई। पंजाब के अंदर मेरा एक मंतरी भरष्ताचार में मिरी को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है। वहाँ पे मान साब ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था, मीडिया को नहीं पता था, हमने अपने मंत्री को उठा के जेल में भेज दिया, तुम देश के सारे चोर उचके डकैतों को अपनी पार्टी में शामिल कर लो, और केजरी वाल को जेल भेजदो और को मैं ब रश्टाचार के खिलाफ नहीं लड़ रहे पर धानमंत्री जी आप देश वासियों को बेवकूफ मत समझो देश बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एडी और सीबिया के सारे केस उनके रफा दफा कर द कर सकता हूँ किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफतार कर सकता हूँ एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हूँ है प्रधान मंत्री जी ने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूँ समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते है और इसको दोस्त करके ऊपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निपता देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निपताते जाएंगे विपच्छ के अंदर आज इनोंने मनीज सिसोधिया को जेल बेज दिया संजा सिंग को जेल बेज दिया सतंदर जैन को जेल बेज दिया केजरिवाल को जेल बेज दिया हिमन सुरेन को जेल बेज दिया ममता दीदी के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया केरला के सीम के पीछे पड़े हैं अगर ये चुनाव पीछ जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर थोड़े दिन के बाद ममता दीदी जेल में होगी तेजस्वी यादव जेल में होगा स्टेलिन साब जेल के अगला किसका नंबर है योगी अदित्यनाथ अगर ये चुनाव जीत गए मेर से लिखवा लो दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बदल देंगे ये लोगी अदित्यनाथ की राजनीती खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे ये लोग यही तानाशाही है दोस्तों वन नेशन वन लीडर ये चाहते हैं एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौकिय आए जब इस देश के उपर तानाशाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तख्ता उखाड के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाता है आज एक ताना शाह इस देश से लोकशाही खतम करना चाता है मैं पूरे तन्मन धन से लड़ रहा हूं संगर्श कर रहा हूं उस ताना शाह के खिलाब 140 करोड़ लोगों का साथ चाता हूं मैं मेरे अकेले के करने से नहीं होगा 140 आज में आप लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड लोगों से 140 करोड लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरा भारत बहुत महाँ है इस ताना शाही से बचालो मेरे दोस्ट मेरे देश को मैं सुप्रीम कोड का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे काम करूँगा पूरे देश भर में गूमूँगा इस ताना शाही को रोकने के लिए दोस्तों जितनी मेरे अंदर ताकत है मेरे सब कुछ कुर्बान है देश के लिए मेरे तन मन धन सब कुछ कुर्बान है मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को बचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्ते अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना ये लोग इंडिया के खिवंधं से पूचते हैं आपका प्रधान मंत्री कौन हो गा कि मैं बीजेपी से पूचता हूं आपका प्रधान मंत्री कौन हो गा आप लोग सोच रहे होंगे केजरीवल क्या बात कर रहा है मोदी जी होंगे नए मोदी जी अगले साल 17 सितमबर को 75 साल के हो रहे हैं बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले आडवानी जी को रिटायर किया गया उसके प्याद मौदली महरोर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोधी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजेपी से पूछना चाता हूँ आपका प्रधान मंतरी का दाविदार कौन है दोस्तो अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पे भी आऊंगा मैं अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महीने में योगी जी को निप्टाएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमिट शाह को ये प्रधान मंतरी बनाएंगे तो मैं लोगों को देश के लोगों को आगा करना चाहता हूँ मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे मोदी जी अमिट शाह को प्रधान मंतरी बनाने के लिए वोट मांग रहे मैं पूछना चाहता हूँ मोदी जी से और अमिट शाह जी से ये मोदी की गारंटी पूरी कौन करेगा क्या मिठ्शा मोदी की गारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आऊंगा उसके उपर मुझे नहीं लगता है इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब बीजेपी का वोट देने जाएं वो ये सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पर वोट नहीं दे रहें आप हम इच्छा के नाम पर वोट दे रहें अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझ के कहीं है दोस्तों पूरे देश के मेर को बाहर निकले वे बीस घंटे हो गए इन बीस घंटों के अंदर भी मैंने रात भर मैं जनता से बात कर रहा था लोगों से फोन कर रहा था रात को आंधी आई थी पिछले बीस घंटे में मैंने जो बातचीत करी है कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सिफलोजिस्ट से बात की जनता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आखलन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बन रही मोधी सरकार नहीं बन रही दोस्तों अगर मैं गलत हूँ तो मेरे को बताना हर्याना में इनकी सीट कम हो रही है राजस्तान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिल्ली में कम हो रही है बिहार में कम हो रही है महराष्टर में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जारखंड में कम हो रही है बढ़ कहा रही है यूपी में कम हो रही है बढ़ कहा रही है बढ़ एक भी जग है इनकी सीटे नहीं बढ़ रही है मेरा अपना मानने और सट्टा बजार में भी माववज्व चल रहा है इनकी 220 से 230 के बीच में सीट आ रहे हैं उससे ज़्यादा सीट नहीं आ रहे है मोदी सरकार नहीं बन रही है केंद्र में इंडिया गठवंदन की सरकार बन रही है आम आदमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिल्ली को पूर्ण रज्य दिलाएंगे दिल्ली का LG लोगों का LG होगा दिल्ली का LG दिल्ली वालों का LG होगा गुजरात से आये हुआ है भी दिल्ली के लोगों का LG होगा दिल्ली के लोगों का विकास होगा एक और पॉइंट है जब मैं जेल के अंदर था तो कुछ लोगों ने ये मुद्दा उठाया केजरिवाल सी एम पद से इस्तीफा क्यों नहीं देता दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं याप मंतरी मुख्य मंतरी परदान मंतरी ये सब बनने नहीं आया इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था कमिशनर की नौकरी छोड़ के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर कांग किया है सुन्दर नगरी और नंदर नगरी की जुगियों के इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जंता ने इस पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर उननचास दिन के अंदर सीम पद से इस्तीफा दे दिया था एक चपरासी की नौकरी कोई नहीं छोड़का सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप सीम की कुर्सी को लाथ मार दी थी उननचास दिन के अंदर मेरे लिए सीम पद इंपॉर्टन नहीं है आज मैंने CM पद से इस्तिफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे इतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वोट एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्य की सरकार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के बावजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता है अगले 20 साल तक दिल्ली में आमादमी पार्टी को कोई नहीं अरा सकता तो उन्होंने एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरिवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजरिवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केजरिवाल की सरकार गिर जाएगी उन्होंने ये शड्यंत्र रचा मैंने का मैं भी इस्तीफा नहीं दूँगा तुम अगर तुम अगर जन्तंत्र को जेल में कैद करोगे तो जन्तंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोस्तों सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे कता इस्तीफा तुम्हारे ट्रैप में फसने वाले नहीं हैं ये अगर हिमन सुरेन साब को भी इस्तीफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए थी अगर हमने स्तीफा दे दिया ये तो बड़ा अच्छा इनके लिए जिस राज्य के अंदर ये चुनाव हा रहेंगे इसके मुक्यमंतिरी को पकड़ के जेल में डाल दो सरकार गिरा दो अज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रह के दिल्ली की जेल से इस्तीफा नहीं दे रहा वो इस तानशाही के खिलाफ संघर्श कर रहा हूँ इसको समझ लेना केजरिवाल को किसी पद का लालच नहीं है सीएम तो सौ सीएम की कुर्सी देश के नाम कुर्बान है दोस्तों मुझे पता चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो क्यों खास कर मेरी माँ बहने महिलाएं बहुत रोईं कई उने बहुत मन्यते मांगी मैं सबका बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ जिन लोगों ने अपनी दुआएं करोडो करोडो लोगों ने अपनी दुआएं भेजी है पूरी दुनिया भर से करोडो लोगों ने दुआएं भेजी उन्हीं के आशिरवात का कमाल है कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ आप लोग सब लोग सुखी रहें देश खुब तरक्की करें फले भूले आप सब लोग खुब खुश रहें ऐसी मेरी प्रभू से इच्छा है भारत माता की रास्ट गान के लिए अपने जगर पर सभी लोगों से आग रहें कि खड़े हो जाएं दिल्ले के मुखे मंतरी अर्विंद के जिवाल को आप सुन रहे थे भारती जनता पार्टी पर एक के बार एक कई ताबरतोड हमले करते हुए यह कहते हुए कि मुझे पद का लालच नहीं है और सौ पद इस तरह के कुर्बान हो इस देश के नाम आखरामक तरीके से यहाँ पर आपको बताते चले कि कल ही देर शाम वो जेल से रिहा हुए हैं और अब अगले 20 दिनों की उनकी रणनीती है यह भी दावा करते हुए कि अगले 24 जो 24 घंटे होते हैं एक दिन में मैं 37 घंटे काम करूँगा देशबर का दोरा करूँगा भारतिय जनता पार्टी को लेकर कर्या रोप लगाते हुए यह कहते हुए कि उनकी सीटे 220 से 230 ही आने वाली हैं यहाँ पर देखिया अपने कारे करताओं को फ्लाइं केस करते हुए यहाँ पर दिखाए दे रहे हैं दिली के मुख्य मंतरी अरवंदी के जिवाल माताओ बेहनों का खास्ता और से धनवाद उन्होंने ग्यापित किया यह कहते हुए कि उनका आश्रवाद है कि मैं इतनी मजबूती से यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ और मंच की तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं संजे सिंग जो हमने देखा था कुछ मेंने पहले जेल से बाहर आये थे भगवंत मान कर लेने गये थे दिले के मुख्यमंतरी को जब तिहार जेल में वो बन थे और बाहर निकल रहे थे और यहाँ पर आम आदी पार्टी का उत्सा बढ़ा हुआ है उनका ये कहना है कि अगर जनतंत्र को जेल में रखने के कोशिश की जाएगी तो फिर जनतंत्र को में जेल से ही चलाऊंगा ताना शाही के खलाफ लोगों को जागरूप करूँगा और देश भर के दोरे पर रहूँगा दिले के मुख्यमंतरी अर्विंद के जिवाल के और से ये तमाम बड़ी बाते कही गई है ताना शाही रोकने के लिए देश भर म जाँ का मुख्यू भर मम करना शाही जाँ बाते के सबस्की बाते है ताना शाही जाँगा पिर एगे लिए लिएक टन्कों का माम पर बाते है जो बाते ही जाती जाती है।